सबसे पहले पैरों में वन फुट का गैप रखेंगे, दोनों हाथ साइड में रखेंगे। यहाँ पे ब्रीद इन करते हुए अपना राइट हैंड शोल्डर लेवल पे ले आएँगे, साथ में आप टोज़ पे आ जाएँगे और यहाँ पे आप अपने ब्रीथ को होल्ड करके रुके रहेंगे जब तक आप रोक सकते हैं। उसके बाद अपने हाथ को पीछे से रोटेट करते हुए वापस आ जाना है। फिर उसके बाद अपना दूसरा हाथ सामने से उठाते हुए ऊपर ले जाएँगे हेड के पास। यहाँ पे अपने दाएँ हाथ को ऊपर स्ट्रेच करेंगे। उसके बाद यहाँ पे होल्ड करके रुके रहेंगे। फिर हाथ को पीछे से घुमाते हुए वापस लाना है आपको। फिर अपना दोनों हाथ सामने से उठाते हुए शोल्डर लेवल पे ले जाएँगे ऊपर हेड के पास। यहाँ पे दोनों हाथ को स्ट्रेच करना है, ऊपर की तरफ स्ट्रेच करना है, साथ में टोस पे भी आ जाना है। यहाँ पे ब्रीथ होल्ड करके रुके रहेंगे। उसके बाद हाथ को एक्सेल करते हुए, हाथ को रोटेट करते हुए वापस आ जाएँगे। फिर अपना दोनों हाथ सामने क्रॉस करके रखेंगे। दोनों हाथ सामने से उठाते हुए ब्रीद इन करते हुए हेड के पास ले जाएँगे। यहाँ पे दोनों हाथ को ऊपर की तरफ स्ट्रेच करना है और अपना ब्रीथ होल्ड करके यहाँ पे कुछ देर के लिए रुके रहेंगे। फिर दोनों हाथ को साइड से रोटेट करते हुए वापस साइड में लाएँगे। फिर दोनों हाथ को साइड से ले जाते हुए ऊपर ले जाएँगे और यहाँ पे दोनों हाथ को इंटरलॉक करेंगे। इंटरलॉक करके दोनों हाथ को ऊपर की तरफ खींचना है। एल्बो से स्ट्रेट रखेंगे हाथ को और यहाँ पे अपने ब्रीथ को होल्ड करके थोड़ी देर के लिए रुके रहेंगे। दोनों हाथ को साइड से रोटेट करते हुए नीचे लाएंगे और यहाँ पे नॉर्मल ब्रीथ करना है आपको। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे सारे अपडेट आप तक पहुंचते रहें।